नमस्कार, iStudy में आप सभी का स्वागत है। आज हम वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। इससे पहले के वीडियो में मैंने रॉबर्ट क्लाइव के बारे में पूरी जानकारी आपको दी है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उस वीडियो को खोल के देख लीजिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है। इस वीडियो में हम वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में जानेंगे और इनसे जुड़े जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सबको देख लेंगे कि किस तरीके से जो तथ्य हैं वो परीक्षाओं में आ सकते हैं, तो उसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी रखेंगे। और इस वीडियो के लास्ट हिस्से में कुछ MCQs डाला गया है जो कि अभी तक के परीक्षाओं में पूछे गए हैं, स्टेट PCS हो या UPSC हो, तो उन MCQs को भी देख लेंगे कि किस तरीके से वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित अभी तक प्रश्न पूछा गया है। यानी कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके पास दो तरीके का कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएगा। एक तो ऐसा कि जो सवाल पूछा गया है उस पर बात हो जाएगी और जिन तथ्यों को अभी तक प्रश्नों के रूप में पूछा नहीं गया है उस पर भी बात हो जाएगी, क्योंकि यहीं से फिर संभावित सवाल बनते हैं। तो हम देखेंगे वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में कौन सा तथ्य सबसे पहले आता है। लेकिन वॉरेन हेस्टिंग्स के जाने आने के पहले कुछ और भी गवर्नर थे, जैसे कि क्लाइव जब चला गया था तो हालवेल फिर आया था, हालवेल के बाद वेंसीटाट आया था, फिर वेरेलस्ट आया था और उसके बाद कार्टियर आया था। तो हालवेल के बाद अगर आप देखें इसका जो ये जो ये चार गवर्नर हैं, इनको ध्यान रखिए कि ये रॉबर्ट क्लाइव के बाद और वॉरेन हेस्टिंग्स के आने से पहले के गवर्नर थे, जिनको काफ़ी कम समय तक रखा गया था। तो क्लाइव के तुरंत बाद जो गवर्नर बंगाल का बनता है वो है हालवेल, और इसी ने ब्लैक होल की घटना जो कि सिराजुद्दौला से संबंधित है उसका वर्णन किया था। तो इसके बारे में तथ्य ध्यान रखिएगा अगर सवाल बनता है कि किस गवर्नर गवर्नर ने ब्लैक होल की घटना का वर्णन किया था, तो वो था हालवेल। दूसरा हो जाता है वेंसीटाट, और वेंसीटाट है बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर था। तो ये भी परीक्षा में पूछा जा सकता है, खास करके bpsc के संदर्भ में। ये बिहार से जुड़ा हुआ तथ्य है कि बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर कौन था, तो वो वेंसीटाट था। इसको आप ध्यान में रखिएगा। तीसरा है वेरेलस्ट, ये द्वैध शासन के समय बंगाल का गवर्नर था। और चौथा है कार्टियर, तो इनके समय में भी बंगाल में द्वैध शासन जारी रहा और 1770 ईस्वी में बंगाल में आधुनिक भारत का प्रथम अकाल पड़ता है। किसके समय? तो कार्टियर के समय में। इसके बाद अब हम वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में जानेंगे कि क्या-क्या तथ्य है इनके बारे में। तो सामान्य परिचय के रूप में देखिए कि 1750 ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग्स कंपनी के एक क्लर्क के रूप में कलकत्ता आता है। आज कलकत्ता को कोलकाता कहा जाता है, लेकिन तब कलकत्ता कोलकाता को तब कलकत्ता ही कहते थे। और अपनी कार्यकुशलता के कारण शीघ्र ही वह कासिम बाजार का अध्यक्ष बन जाता है। उसके बाद <coughs> सॉरी उसके बाद 1772 ईस्वी में इसे बंगाल का गवर्नर बनाया जाता है और 1773 ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत इसे 1774 ईस्वी में बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया गया। तो यही इसमें अंतर आपको जानना है कि गवर्नर और गवर्नर जनरल के बीच का जो अंतर है।
तो वॉरेन हेस्टिंग्स ऐसा गवर्नर या गवर्नर या ऐसा व्यक्ति कहें जो कि गवर्नर भी था और गवर्नर जनरल भी था बंगाल का। 1772 से 1774 के बीच में ये गवर्नर था और 1774 से लेके 1785 ईस्वी तक ये बंगाल का गवर्नर जनरल बना रहता है। तो इन दोनों को आप अच्छे से ध्यान में रखिएगा वॉरेन हेस्टिंग्स के संबंध में कि 1750 ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग्स कंपनी के क्लर्क के रूप में कलकत्ता आता है, लेकिन कैसे ही वह फिर कासिम बाजार का अध्यक्ष बनता है, यानी कि वो उसके आने का जो समय है वो 1750 ही है। उसके बाद लगभग 20-22 साल के बाद वो बंगाल का गवर्नर बनता है और फिर गवर्नर जनरल उसको बनाया जाता है। और प्रशासनिक सुधार के तहत वॉरेन हेस्टिंग्स ने कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेशानुसार बंगाल से द्वैत शासन की समाप्ति की घोषणा करता है, यानी कि जिसके समय क्लाइव के समय ये द्वैत शासन लागू किया गया था उसको ये ख़त्म करता है कौन, तो वॉरेन हेस्टिंग्स। और उसके बाद कंपनी को बंगाल हो गया, बिहार, उड़ीसा प्रांत की शासन व्यवस्था का उत्तरदायित्व संभालने का आदेश वो देता है, यानी कि तब बंगाल, बिहार और उड़ीसा एक ही प्रांत है जिसको हम बंगाल कहते थे, यानी कि वो कंपनी को बंगाल प्रांत की शासन व्यवस्था का उत्तरदायित्व संभालने का आदेश देता है। और उसके बाद फिर वॉरेन हेस्टिंग्स ने दो उप दीवानों जिनको रॉबर्ट क्लाइव ने नियुक्त किया था, जिसमें मोहम्मद रजा खां थे और बिहार के लिए राजा सिताब राय थे। मोहम्मद रजा खां थे जो कि मुर्शिदाबाद के दीवान बनाए गए थे, उपदीवान, और राजा सिताब राय थे ये बिहार के लिए बनाए गए थे। ये क्लाइव वाले में मैंने चर्चा किया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक लेके उनके बारे में देख लीजिएगा। उसके बाद फिर वॉरेन हेस्टिंग्स से 1772 से 74, यानी अगर आप देखिए तो ये बंगाल का अंतिम गवर्नर था, बंगाल का अंतिम गवर्नर था। और उसके बाद ये गवर्नर जनरल के रूप में आता है। तो उसी के पद को गवर्नर जनरल, यानी कि 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है उसके तहत वॉरेन हेस्टिंग्स को गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। 1772 से 1774 के बीच में वो सिर्फ गवर्नर ही रहता है, उसके आगे जनरल का पोस्ट नहीं लगा होता है। तो वॉरेन हेस्टिंग्स से 1774 ईस्वी में देखिए तो ये बंगाल का गवर्नर जनरल बन जाता है। और 1772 ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग्स ने राजस्व बोर्ड का गठन करता है और राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से कोलकाता लाता है, यानी ये गवर्नर के समय का ही फैक्ट है। ये इसको आपको ध्यान में रखना है कि कोषागार को मुर्शिदाबाद से कोलकाता वो स्थानांतरित करता है। और राजस्व सुधार भी करता है, जिसके तहत वॉरेन हेस्टिंग्स ने राजस्व की वसूली का अधिकार कंपनी को देता है और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की स्थापना करता है, जिसमें कंपनी के राजस्व संग्राहक नियुक्त किए गए थे। तो इसमें प्रश्न ऐसा ही बनता है कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू का गठन निम्नांकित में से कौन से गवर्नर जनरल ने किया था, उसी में चार ऑप्शन होगा। तो इसका सही जवाब होगा फिर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू।
भूमि कर सुधार के तहत जो वॉरेन हेस्टिंग्स है वो सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पाँच वर्षीय भूमि राजस्व की व्यवस्था को लागू करता है। इस पंचवर्षीय व्यवस्था से कृषकों को काफ़ी हानि होती है। इसके बाद इसे समाप्त कर सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में एक एक वर्षीय भू राजस्व बंदोबस्त किया जाता है। तो ये प्रश्न यहाँ से पूछा जाएगा कि निम्नांकित में से कौन से गवर्नर जनरल ने पंचवर्षीय भू राजस्व की व्यवस्था करता है, वो है वॉरेन हेस्टिंग्स। और एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट है इसमें कि संपूर्ण लगान की हिसाब की देखभाल के लिए एक भारतीय अधिकारी राय रायन की नियुक्ति करता है। तो इससे संबंधित प्रश्न यही बनेगा कि राय रायन की नियुक्ति करने वाला गवर्नर जनरल कौन था, तो वो था वॉरेन हेस्टिंग्स। और इस पद को प्राप्त करने वाला पहला भारतीय राज बल्लभ था। राय रायन एक पद का नाम है और इस पद को पहला जो प्राप्त करता है वो कि राज बल्लभ <coughs> सॉरी उसका नाम था। फिर देखिए वॉरेन हेस्टिंग्स का जो न्यायिक सुधार है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको जानना चाहिए। और अगर आप न्यायिक सुधारों के तहत देखेंगे तो उसने ज़मींदारों से न्यायिक अधिकार छीन लिया था। इसका मतलब यह था कि वॉरेन हेस्टिंग्स के आने के समय तक जो न्यायिक अधिकार थे वो न्याय न्याय जो ज़मींदार थे उनके हाथ में था, लेकिन वॉरेन हेस्टिंग्स इस अधिकार को छीन लेता है और सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में इसने प्रत्येक ज़िले में एक फौजदारी और एक दीवानी अदालतों की स्थापना करता है। तो इस तरीके से ये सब हेस्टिंग्स के कुछ महत्वपूर्ण कार्य हैं जहाँ से सवाल पूछा जा सकता है कि किसने फौजदारी और दीवानी अदालतों की स्थापना का सिलसिला शुरू किया गया क्या या किसके समय में ये फौजदारी और दीवानी जो अदालतें थीं वो अस्तित्व में आई, तो वो गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स। सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में जब रेगुलेटिंग एक्ट आता है तो उसमें उसी के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में अगर आप देखें तो कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी और इसके मुख्य न्यायाधीश जो थे वो एलिजाह इम्पे थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप बार बार पढ़ लीजिएगा। इस पे अभी सवाल बना नहीं है, लेकिन बहुत संभावना है कि सवाल यहीं से उठा के पूछा जाएगा आने वाले समय में। और फिर अगर आप देखें तो इसके तीन अन्य सदस्य थे जो कि उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, और तीन जो हैं चैम्बर्स, लिमेस्टर्स और वाइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एलिजा इम्पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इस सुप्रीम कोर्ट का जो न्यायाधिकार था वो कलकत्ता तक था। तो इस प्रकार अगर आप देखेंगे तो न्यायिक सेवा का जो जन्मदाता था वो वॉरेन हेस्टिंग्स को माना जाता है। किस तरीके से, जो पहला था वॉरेन हेस्टिंग्स न्यायिक सुधार में अगर आप देखें तो फौजदारी और दीवानी अदालतों की स्थापना करता है और उसके बाद कोलकाता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना करता है। तो स्वाभाविक है कि फिर उसको न्यायिक सेवा का जन्मदाता माना ही जाएगा। तो यहाँ से भी सवाल बन सकता है, इसको आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद ये भी प्रश्न पूछा जाएगा कि बनारस की संधि किसके समय में हुई थी, फैजाबाद की संधि किसके समय में हुई थी। तो इन दो, ये जो दो, दो संधियां हैं वो वॉरेन हेस्टिंग्स के समय ही हुई थी। और इस जो संधि है वो आप बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये पूछा जाएगा कि बनारस की संधि किसके समय में हुई थी, फैजाबाद की संधि किसके समय में हुई थी। इन दोनों संधियों के बारे में छोटा सा डिस्क्रिप्शन लिखा है, आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। अगला है कि वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में ही 1780 में भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट का प्रकाशन जेम्स ऑगस्टस हिक्की करता है। ये भी फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। सामाजिक सुधार अगर देख ले तो उसके तहत हेस्टिंग्स सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में कलकत्ता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए पहला मदरसा स्थापित करता है। और सत्रह सौ चौरासी में जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विश्वविद्यालय की, संस्कृत विद्यालय की स्थापना वो करता है। तो इस प्रकार बहुत इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है और इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इन तीनों से बहुत हद तक सवाल बन सकता है, तो आपको इसको ध्यान में रखना है और दोनों संधियों को आप ध्यान में रखिएगा। और ये जो फैक्ट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हैं ताकि इसको बार-बार आप रिवीजन कर सकें। एक और इम्पॉर्टेंट है कि गीता के अंग्रेजी अनुवादकार थे विलियम विल्किंस, उनको ये आश्रय प्रदान करने वाला गवर्नर जनरल था। और सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में सर विलियम जोन्स ने इसके समय में कलकत्ता में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की थी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है या तथ्य है। इसमें सवाल बन सकता है कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस गवर्नर जनरल के समय की गई थी, तो वो गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स। ये सब कुछ और तथ्य हैं जिनके बारे में आपको जानना चाहिए। उसकी रोहेला युद्ध किसके समय हुआ था, तो वॉरेन हेस्टिंग्स के समय। प्रथम अंग्रेज मराठा युद्ध या आंग्ल मराठा युद्ध हो गया, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध इसके समय में लड़ा गया था। और ये संधि जो था, पहला आंग्ल मराठा युद्ध जो था वो सालबाई की संधि के तहत अंत किया गया था, और द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध जो था वो मंगलुरु की संधि के तहत अंत किया गया था। तो ये दो संधि थे जो इन युद्धों के अंत होने का कारण थे। तो इन दोनों संधियों को भी आप चाहें तो याद कर सकते हैं। लेकिन ये जो युद्ध थे जिसमें रोहेला युद्ध हो गया, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हो गया और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हो गया, ये सब वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में हुए थे। तो ये आपको ध्यान में रखना है गवर्नर जनरल से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य है उसमें। एक और इम्पॉर्टेंट है कि वॉरेन हेस्टिंग्स ने मुगल सम्राट को मिलने वाले 26 लाख की जो वार्षिक पेंशन थी उसको बंद करवा दी थी। ये पूछा जा सकता है कि किस गवर्नर जनरल ने मुगल सम्राट को मिलने वाला पेंशन बंद करवा दिया था, तो वो गवर्नर था, गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स।
ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नंद कुमार पर महाभियोग चलता है, यानी कि नंद कुमार मुर्शिदाबाद का भूतपूर्व दीवान था और इसने वॉरेन हेस्टिंग्स पे आरोप लगाया था कि जो वॉरेन हेस्टिंग्स है वो मीर जाफर की विधवा मुन्नी बेगम से अल्पवयस्क तक जो नवाब था वो घूस का आरोप लगाता है, लेकिन प्रमाणित जब नहीं हो पाता है तो वॉरेन हेस्टिंग्स जो कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की थी, जिसके प्रथम न्यायाधीश थे एलिजा हिम्पे, उनकी मदद से नंद कुमार को फांसी लटका दिया था और इसी मुकदमे को न्यायिक हत्या की संज्ञा दी जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप ध्यान रखिएगा कि नंद कुमार पर महाभियोग किस गवर्नर जनरल ने लगाया था, तो वो गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स। न्यायिक हत्या से संबंधित जो मामला है वो नंद कुमार पर महाभियोग है, जो कि वॉरेन हेस्टिंग्स के समय में हुआ था। तो इस इन सब तथ्यों को बहुत ही सावधानी पूर्वक आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद दो चीज़ों के लिए काफ़ी बुराई हुई थी, जिसमें पहला था आप बनारस के राजा चैत सिंह से बिना वजह अधिक रुपयों की मांग करना और दूसरा अवध के खजाने की लूट के लिए इनकी काफ़ी बुराई की गई थी। पीट्स का इंडिया एक्ट जो था वो वॉरेन हेस्टिंग्स के समय पारित हुआ था और इसी के विरोध में वो इस्तीफा देकर ब्रिटेन चला गया था। और जब वो ब्रिटेन पहुंचा तो <coughs> सॉरी बर्क के द्वारा उसके ऊपर महाभियोग लगाया गया था और ब्रिटिश पार्लियामेंट में यह महाभियोग सेवेंटी एटी एट से सेवेंटी नाइन्टी फाइव तक चला था, परंतु अंत में इसे आरोपों से मुक्त कर दिया गया था। तो इस तरीके से महाभियोग भी इसके ऊपर चलाया गया है। ये आपको ध्यान में रखना है इस फैक्ट को कि किस गवर्नर जनरल के ऊपर महाभियोग ब्रिटेन में चलाया गया था, तो वो गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग्स, और किसने चलाया था, तो बर्क के द्वारा उसके ऊपर महाभियोग चलाया गया था। कुछ और भी इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं जो पूछा गया है। एक तो सुरक्षा सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति ये पूछी गई सवाल है, और बर्क ने हेस्टिंग्स को चूहा और नेवला, एक झूठा बैलों का ठेकेदार और अन्याय का मुखिया इत्यादि संज्ञाओं से संबोधित किया है। सुरक्षा प्रकोष्ठ जो रिंग फेस की पॉलिसी थी वो वॉरेन हेस्टिंग्स के संबंधित, वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित थी। अब हम कुछ MCQs को देख लेते हैं कि किस तरीके का जो आ, सवाल है वो अलग-अलग परीक्षाओं में पूछा गया है। इसमें सबसे पहला है कि कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था। अब ये UPPSC RI में पूछा गया था 2014 में। सही जवाब इसका वही है, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स। इस तरीके का सवाल पूछा गया है जो कि इस वीडियो में अगर आप अध्ययन करेंगे तो बहुत ही आसानी से बन जाएगा।
सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है, ये UPPSC में पूछा गया है 2006 में वॉरेन हेस्टिंग्स से। ये भी आप वीडियो अगर वीडियो को ध्यान से देखें तो इस सवाल को बहुत आसानी से बना लेंगे। अगला है रिंग फेस की नीति का संबंध इनमें से किससे है? ये भी पूछा गया सवाल है, यह है वॉरेन हेस्टिंग्स से। झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा गया था 2013 में। अगला है निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैध प्रणाली गवर्नमेंट को समाप्त किया था? दो बार पूछा गया है, एक बार bpsc में 2005 में और दूसरी बार भी bpsc में उन्नीस सौ छियानवे में। तो इसका भी ऑप्शन है लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स होना चाहिए था। समाप्त करने वाला जो गवर्नर था वो वॉरेन हेस्टिंग्स था। लॉर्ड हेस्टिंग्स से इसका मतलब कि इसमें का कोई विकल्प सही नहीं है। लॉर्ड हेस्टिंग्स एक अलग से गवर्नर जनरल था जो कि बाद में आपको मैं बताऊंगा उसके बारे में। ये इसका सही जवाब हो जाएगा उपर्युक्त में से कोई नहीं। वॉरेन हेस्टिंग्स होता तो ये सी ऑप्शन सही होता। अगला है किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? ये था वॉरेन हेस्टिंग्स। अभी लास्ट में हम लोगों ने पढ़ा है कि बर्क के द्वारा वॉरेन हेस्टिंग्स पे मुकदमा चलाया गया था। छठा सवाल जो कि UPPSC में पूछा गया है 2006 में और UPPSC के जीआईएस जीआईसी एग्जामिनेशन में 2010 में पूछा गया है। उसी तरीके का सवाल है लेकिन भाषा बदल दिया गया है। इसका भी सही जवाब है वॉरेन हेस्टिंग्स। तो वॉरेन हेस्टिंग्स पे ध्यान में रखिएगा, एक और इसके साथ मिलता जुलता जो नाम है वो कि लॉर्ड हेस्टिंग्स का है, लेकिन लॉर्ड हेस्टिंग्स वो अलग है, वॉरेन हेस्टिंग्स अलग है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। इस तरीके से मैंने आज के वीडियो में वॉरेन हेस्टिंग्स पे चर्चा किया। आप सब लोगों ने इसको देखा, आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।